कि आप लोग आई हो कि आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपको स्वागत करता हूँ कौमर्सी पाच चाहरा है और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आज मैं बात करने वालों में एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक के ओपर जो की है accountability as the key to good corporate governance तो accountability के होने से जो corporate governance है वो अच्छी तरीकी से हो पाता है इसके बारे में हमारा ये topic होने वाला है तो लक्षर स्टार्ट करते हैं वर उसके पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को यहा प्लीट करने के बाद जो कि यह कॉमेर्स ही पार्चला आप हमारे प्लेलिस्ट को सर्च कीजिए चाहां पर आपको IBO 1 से लेकर के IBO 6 और MCO 1 से लेकर के MCO 7 तक की सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जो की 1st year 2nd year की है जिसके अंदर धेर सारी वेडियो इनको देख करके सुनक किया जब तक कि आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाए और साथ आपको नोस अगर आप खरीदना चाहें तो वह भी आपको 40% discount में मिल जाएंगी ठीक है तो इसके अलावा लेक्टर स्टार्ट करते हैं और कुछ मुझे नहीं कह रहा है चलिए फिलेक्टर स्टार्ट करते है तो अच्छा कोर्परेटी के लिए अकॉंटेबिलिटी का होना कितना इंपॉर्टेंट है या कैसे यह काम करता है इसके बारे मैं आपको भी बताने वाला हूं तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं ठीक है ना तो देर आर थ्री वाइटल elements of corporate governance with accountability, transparency and equality of treatment of all stockholders जो तीन major elements है जिसके कारण से corporate governance एक तरीके से exist करता है या corporate governance में यह तीन चीज़े साइनोमस है लाइक यह चीज़े होनी चाहिए तो ही corporate governance जो है वो अच्छे तरीके से हो पाएगा वो है accountability, तूसरा है transparency और तीसरा है equality of treatment of all stakeholders जिन लोगोंने पैसा लगा है आपके business में उनके साथ आपका treatment जो है वो equal होना चाहिए सारे लोगों के साथ, accountability तो होनी ही चाहिए और transparency भी होनी चाहिए आपके काम को ले करके, ठीक है न, so of these accountability is recognized as the key element in a good corporate governance, सभी बात है तो इन तीनों में सबसे ज्यादा जो important एक तरीके से element होता है वो है accountability, तो सबसे पह suppose मुझे कोई काम करने के लिए दिया गया, अब मैं उस काम को करूँ, ना करूँ, कैसे करूँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर जब भी उस काम का audit मुझसे मागा जाएगा, जब भी मुझे कहा जाएगा कि आप बताईए कि आपको ये काम करने के लिए कहा गया था, accountability का मतलब होता है कि किसी वैक्ति को इस तरीके से जिम्मेदार ठहराना, किसी काम को लिए कर गया है, वो accountable होता है उस काम को लिए, So, Kumar Mangalam Birna Committee on Corporate Governments had also observed that a key system of good corporate governance promotes relationship of accountability between the principal actors of sound financial reporting, the board and the management and the auditor, right? So, Kumar Mangalam Birna, अभी जो मैंने previous video मैंने आपको बताया था, committee के बारे में जिसको बनाए गया तक corporate governance, you know, कैसे बेहतर किया जाए उसके बारे में, So, उन्होंने कहा था कि एक अच्छा system जो होता है corporate governance का, वो promote करता है relationship of the accountability between the principal actors, जो principal actors होते हैं, sound financial reporting के, जैसे कि board हो गया, management हो गया, और जो auditor हो गया, उनके बीच का जो relationship होता है, उसको एक तरीके सो और enhance करता है, और strengthen करता है accountability, तो यह promote करता है अच्छा relationship between these major factors or actors, whatever you say, तो एक तरीके से यह जो है, accountability जो है, जो हमारा corporate governance है, उसमें जो management accountant है, वो जो management है, है ना, वो accountable होता है board of directors के लिए, और board of directors, you know, accountable होते हैं stakeholders के लिए, shareholders के लिए, जिनका पैसा company में लगा है, और वो यह उमीद रखता है, उनका company जो है, अच्छा grow करेगा, और उनको अच्छा return मिलेगा, तो यहाँ पर accountability आपको समझ में आ रही है, यहाँ पर जो management है, वो accountable है board of directors के लिए, जो कि उनके ऊपर का jobda होता है, और board of directors जो की company को चलाते हैं, वो accountable है किस चीज़ को लेकर के, shareholders को लेकर के, shareholder उसे सवाल जवाब करेंगे, ठीक है ना, तो इस तरी से, से, so non-conformity with the standards of financial reporting and absence of transparent reporting practices, often result in unscrupulous management of companies and investors suffer losses, mainly due to lack of accountability on part of directors and management, है ना, तो यहाँ पर जो companies है, वो बहुत जादा, यहाँ लौस सम्टाइम उनको सफर करना पड़ता है, due to, you know, unaccountability की कारण, जो accountability है, वो सैट नहीं होती है, directors की, management की, जिसके currency यहाँ पर जादा, यहाँ बहु करना पड़ता है, तो अच्छा, you know, accountability, create करना, जो transparency है काम में, उसको create करना बहुत important है, अगर आप अपने business को ठीक तरीक से चलाना चाहते हो, so that is why accountability is a very important topic to, you know, cover, hence the board of directors has a pivotal role in any system of corporate governance, इसी लिए जो board of directors होते है, उनका रोल जो है, वो बहुत ही pivotal हो जाता है, किसी भी corporate governance structure में, while the board of directors and controls management, chief, executive, executive director and key managers, the directors are jointly and severely accountable to all stakeholders, है न, तो जितने भी top level management हमारा होता है, जैसे कि board of directors control करते है, chief, executive, co-executive directors, key managers, यह सारे के सारे जो लोग होते हैं, यह सारे के सारे jointly and severely accountable होते हैं, stakeholders के सामने, stakeholders के सामने, stakeholders इनसे जब चाहे सवाल जवाब पूच सकते हैं, कि क्या report काते हैं आपको पूछ सकता है कि आप प्रियोडिकली डीटा हमें प्रवाइड करो कि आपने किस तरीके से चीजों को हैं किस तरीके साथ बिस्नस को चला रहे हैं इस सारी जानकारियां जो है आपको उनके साथ शेयर करनी होती है है ठीक है तो यहां पर पॉइंट वाइज बताया गया है कि हमारा पॉइंट है कि अच्छा चीज होता है गुड गवर्डेंस के लिए उसको पॉइंट वाइज यहां समझाने की कोशिश की गई है सबसे पहला है जब आप यहां पर बोर्डेंस को थोड़ा सक्त होना पड़ता है जब बोर्ड दैर्ट यहां पर आपक किसी कंपणी को चलाता है तो बॉट रिकारफ इंट्रीकर के लिए करेंगे ठीक है तो बॉर्ड का यह काम होता है कि वो जो है एक तरीके से इन सारे चीजों को अपॉइंट करें, इन सारे लोगों को अपॉइंट करें, जो की stakeholders के interest कर ख्याल रखें और company जो ठीक तरीके से चलाने में अपना योगदान दे, ठीक है ना? The board adopts transparent procedures and practices and keep shareholders duly informed of the relevant developments impacting the company. तो जो board होता है, जो board of directors उतना, उसमें जो board होता है, जहां पर वो लोग लाइक तरीके से, जो team होती है, वो बहुत ये transparent procedures and practices को अपनाती है, ताकि shareholders को जो है duly, जो सही time है, उससे पहले उनको inform किया जा सकी, कि जो भी recent developments हमारी company में हो रही है, उसके बारे में उनको जानकार ही दी जा सकी, इस चीज़ के लिए board of directors जो है transparent procedures and practices का इस्टमाल करते हैं. Third number point है, a proper internal control system put in place and the same is reviewed for the time to time, है ना? तो एक proper internal control system setup किया जाता है by the board और इसको time to time देखा भी जाता है, ठीक तरीके से check भी किया जाता है, कि यह जो control system में यह ठीक तरीके से काम कर रहा है, कि नहीं कर रहा है. It facilitates the effectiveness and efficiency of operations and ensures the reliability of reporting, है ना? तो यह एक तरीके से facilitate करता है आपकी effectiveness को, आपकी efficiency को, जो भी आप operations आप कर रहे हो, जो भी आप चीज़ें कर रहे हो, उसमें आपकी efficiency को एक तरीके से ensure करता है, एक proper internal control system और आप जो reporting कर रहे हो, वो भी reliable हो, वो भी सही हो, इस चीज़ के लिए भी जिम्मेदार होता है हमारा accountability है, आपकी accountability अच्छी होगी, ज्यादा होगी, तो आप definitely ठीक तरीके साब reporting करोगे, तो internal control system इन सब के ऊपर एक तरीके से नजर बनाये रखता है, और सकती से इन सब चीज़ों का पालन जो हो करवाता है, Now, there is a periodic monitoring through internal audit which may ensure the institutionalizing of financial and operating control system in a company, तो एक periodic monitoring system जो है internal audit के थुरू किसी भी company में एक तरीके से institutionalize किया जाता है, ताकि financial and operating control जो है, वो company का ठीक तरीके से चलता रहे, ठीक है न, तो यहाँ पे periodic monitoring system त्यार किया जाता है, जिसमें ये सारी चीज़ें की जाती है, तो यहाँ पे एक तरीके से exist करता है, एक sound system अप्रियोडिक financial reporting, प्रियोडिक मतब 3 महीने, 6 महीने, 9 महीने, 12 महीने, तो एक period की financial reporting जो है आप सरी टाइम पर करोगे, उसके लिए एक body exist करता है, एक sound system exist करता है, जो की adequate disclosure करता है अपने activities को लेकर करके, transparency show करता है अपने काम करने के तरीकों को लेकर के, तब जाके governance जो है उसमें ठीक तरीके से हो पाती है, ठीक है न, so it is very important कि transparency जो है वो governance में रहे, आप adequate disclosers करो, सारी चीज़ें आप लोगों को बताओ, stakeholders को बताओ, इसके लिए एक existing sound system होना बहुत important है, जो की financial reporting करता रहे periodically, 6th number point है, there is an audit committee of independent directors, तो यहाँ पर एक, जो accountability होती है, वो साट इस तरीके से होती है, कि एक audit committee होती है independent directors की, it is the most vital link in the establishment of a system of accountability to promote good corporate governance, वो यह जो independent directors होता है, यह तरीके से बहुत ही vital role अपना play करते है, एक vital link है, ताकि वो जो है system of accountability create कर सकें, किसी भी, you know, किसी भी व्यक्ति के लिए, जो भी अच्छे position में है, जिसकी जो जिम्मेदारी बनती है, उसके लिए उसको countable थहराना, उसके लिए एक system तयार करना होता है, तो यह जो हमारा audit committee होता है, independent directors का, वो एक बहुत बढ़ा role play करता है, इन सब चीजों को establish करने में, और accountability को एक तरीके से, accountability का इस्तेमाल करने में, एक अच्छी corporate governance के लिए, ठीक है न? So these are the six points, यह जो मैंने आपको बताएं, accountability as the key to corporate governance, थोड़ी सी आपको backstory लिखने हैं, उसके बाद इंचे points को लिखना है, आपके examination में marks बहुत अच्छी आ जाएंगे, I hope का आपको यह topic भी बहुत अच्छी से समझ में आ गया होगा, मिलते हैं अगले वीडियो के आपके ख्याल रखिए, Bye Bye, Thank You